कौन है ias pooja singhal, जिनके यहाँ से आपने देखा होगा कि ईडी ने छापा डाला हुआ है और इनका एक करीबी चार्टर्ड अकाउंटेंट के यहाँ से 19 से 20 करोड़ नगद कैश मिला हुआ है। और आप देखेंगे कि 150 करोड़ से ज़्यादा संपत्ति के दस्तावेज जब्त किए गए हैं। और आप देखेंगे कि pooja singhal का विवादों से हमेशा नाता रहा है। आप देखिए कि एक समय टॉपर रही हैं और लिम्बा, लिम्बा बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम भी दर, दर्ज करवा चुकी हैं जी। आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई भी दे रही होंगी, क्या हो रही होंगी, दिखाई भी दे रही होंगी। और जो आप देखेंगे कि झारखंड के मुख्यमंत्री साहब हैं ना, उनका काफ़ी करीबी भी माना जाता है और पारिवारिक लाइफ हो इनकी, वो भी विवादों में ही रही है। आप देखेंगे कि pooja singhal की अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 7 जुलाई 1978 को उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में इनका जन्म हुआ था। एक बार आप लोग उत्तराखंड को देख लीजिए और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था उत्तराखंड, लेकिन उत्तराखंड को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया था, सन 2000 की बात है। तो देहरादून में इनका जन्म होता है और आप देखेंगे कि सिंघल ने गढ़वाल विश्वविद्यालय देहरादून से स्नातक की पढ़ाई पूरी की और अपने पहले प्रयास में आईएएस यानी कि सिविल सर्विस का एग्जाम पास किया। वह अपने स्कूल के दिनों से लेकर विश्वविद्यालय की परीक्षा तक एक बेहतरीन अकादमिक में ट्रैप, ट्रैक रिकॉर्ड रखती हैं, टॉपर रही हैं हमेशा स्कूल में। और आप देखिए पहले प्रयास में आईएएस निकालना, सिविल सर्विस निकालना बड़ी बात होती है। और आप देखेंगे कि 21 साल और 7 दिन की उम्र में इन्होंने आईएएस कैडर में प्रवेश करने वाली सबसे कम उम्र की होने के कारण सिंघल का नाम लिम्बा बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज है। और आप सभी जानते हैं कि इसमें आप लोगों को परीक्षा देने के लिए आपकी न्यूनतम आयु 21 साल रखी गई है। 21 साल 7 दिन की उम्र में इन्होंने आईएएस एग्जाम निकाल लिया था। और आप देखेंगे pooja singhal दो बार इन्होंने शादी भी कर चुकी हैं। पूजा की पहली शादी आप देखेंगे कि झारखंड कैडर के 1999 बैच के आईएएस अधिकारी राहुल पुरवार से हुई थी, लेकिन आप देखेंगे कुछ समय के बाद इनकी पहली किसी विवादों के चलते ये दोनों अलग हो जाते हैं। और अपने पहले पति राहुल पुरवार से तलाक लेने के बाद उन्होंने अभिषेक झा के नाम के लड़के से अपनी दूसरी शादी की थी। और आपको बता दूं कि उनके दूसरे पति अभिषेक झा बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के निवासी हैं और एक प्लस नाम के हॉस्पिटल को संभालते हैं।
और विवादों के कारण इनका नाता हमेशा रहा है। तो आप देखेंगे झारखंड की खान सचिव pooja सिंघल पर चल रही छापेमारी छापेमारी के दौरान ईडी ने पहले दिन उन्नीस दशमलव इकतीस करोड़ रुपए नकद के साथ कई महत्वपूर्ण दस्तावेज और बेनामी संपत्ति के कागजात को जब्त करने में सफलता पाई है। और सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार pooja सिंघल के पास करीब 150 करोड़ रुपए की बेहिसाब संपत्ति से संबंधित दस्तावेज भी मिले और जिसकी छानबीन ईडी कर रही है। और ईडी के बारे में बात करें प्रवर्तन निदेशालय के बारे में, तो 1 मई 1956 में इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि ईडी की ओर से नहीं की गई है। और ईडी की टीम ने शुक्रवार को झारखंड की राजधानी रांची के विभिन्न ठिकानों के अलावा बिहार के मुजफ्फरपुर, दिल्ली एनसीआर और आप देखेंगे कि पश्चिम बंगाल की को, के कोलकाता में भी एक छापेमारी की है। इस दौरान रांची में pooja सिंघल के करीब करीबी एक सीए के घर से लगभग सत्रह करोड़ रुपए कैश के रूप में मिले हैं और बताया जा रहा है कि उनके घर में पैसे का बिछौना बनाकर रखा था। इसके अलावा उनके पास से आठ करोड़ रुपए की अचल संपत्ति भी मिलने की खबर है और लेकिन इसकी अभी आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। वहीं बिहार के मधुबनी से pooja सिंघल के ससुर कामेश्वर झा को भी गिरफ्तार किया गया है और कई घोटालों में पहले भी इनका नाम आ चुका है। चतरा में उपायुक्त रहते हुए pooja सिंघल ने मनरेगा योजना से दो एनजीओ को छह करोड़ रुपए दिए और इस मामले में विधानसभा में भी सवाल उठा था, लेकिन बाद में उन्हें क्लीन चिट मिल गई थी। जबकि खूंटी जिले में उपायुक्त रहने के दौरान मनरेगा में सोलह करोड़ रुपए के घोटाले में नाम भी इनका आया था, जिसकी जांच अभी ईडी कर रही है। और इससे पहले पलामू में उपायुक्त रहने के दौरान pooja सिंघल पर ऊर्सा मार्टिन ग्रुप को कठौतिया कोल ब्लॉक आवंटन में नियमों की अनदेखी करने का आरोप भी लगा था। और फिर आप देखेंगे एक और विवाद के कारण काफी चर्चा में रही थी, जहरीली सुई से हमला। चतरा में उपायुक्त के कार्यकाल के दौरान एक दिन अचानक यह खबर मिली कि नक्सलियों ने जहरीली सुई से pooja सिंघल पर हमला किया, जबकि उन्हें आनन फानन में इरवा स्थित अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया और उनकी जान बची। हालांकि यह भी चर्चा है कि उन्होंने खुद जहर खाकर जान देने की कोशिश की, लेकिन बाद में किसी तरह का कोई केस ना हो इसलिए मामले को नक्सली हमला रूप देने की कोशिश की गई थी, ऐसा भी कहना है। और एक बात और आप देखिएगा, आप लोगों से कई बार पूछा जाता है कि आप लोग सिविल सर्विस में क्यों जाना चाहते हैं, तो आप लोग बड़ा कहते हैं कि वो मैं समाज सेवा करने के लिए, देश को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन हकीकत ये भी है पैसे के लिए भी। आप देखिए कि एक अधिकारी के पास इतना पैसा, उन्नीस बीस करोड़ रुपया होना, एक सौ पचास करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति होना बड़ी बात होती है। तो यही तो चल रहा है भ्रष्टाचार का। और आप देखिए जब आप सीएम के करीब हैं, मुख्यमंत्री के करीब हैं, तो आपको किसका डर है? चलिए यही pooja सिंघल की कहानी है।